हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है फरवरी की तीन तारीख। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत रोजेस से। बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है अभी हाइब्रिड रोज़ प्लांट पर। देखिए, लेट विंटर और स्प्रिंग सीजन में इसकी ब्लूमिंग देखते ही बनती है। अभी दो दिन पहले ही मैंने एक वीडियो शेयर किया है इसके फर्टिलाइज़र के ऊपर, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और ये देखिए टाइगर रोज़ है, कितना अच्छा फ्लावर्स आया हुआ है इसमें। दो कलर के फ्लावर खिलते हैं, ये देखिए येलो वाला और टाइगर रोज़, बहुत खूबसूरत दिखने में। एक प्लेन मैरून कलर का भी खिला हुआ है इसी में। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर प्लेन मैरून भी है और टाइगर रोज़ भी है और येलो भी है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ बहुत सुंदर फ्लावरिंग प्लांट जो स्प्रिंग सीजन और शुरुआती गर्मियों में अच्छी फ्लावरिंग देता है, Zebrina Hollyhock. उसी के बारे में आपसे बात करूँगी। पिछले एक साल से मैं इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर रही हूँ, तो जो भी अनुभव है मेरे, मेरा इस प्लांट के साथ, वो सारी चीज़ें आपसे शेयर करूँगी। इसलिए वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और पसंद आए तो like, share और subscribe ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो चलिए फिर अपने टॉपिक पे आते हैं। ये प्लांट आप देख रहे हैं, यही है हमारा Zebrina Hollyhock. देख रहे हैं कितना सुंदर फ्लावर्स खिल रहा है इसमें और बर्ड्स भी काफ़ी बने हुए हैं। एक प्लांट है ये और इस तरह से लंबा ब्रांच ऊपर की ओर जाता है और नीचे से फ्लावरिंग चलती है। आप देख सकते हैं नीचे से फ्लावर्स खिल रहे हैं इसमें। इसकी, इसका जो ब्रांच ऊपर जाते, जाता है उसमें बर्ड्स बनते रहते हैं और फ्लावर्स खिलते रहते हैं। तो ये बिल्कुल बुके की तरह लगता है और इसके जो फ्लावर होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं। इस तरह से दो कलर शेड में होते हैं, लाइट पिंक और डार्क, डार्क पिंक का कॉम्बिनेशन होता है फ्लावर में, जो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। हॉलीहॉक फैमिली से है। हॉलीहॉक में आपको बहुत सारे कलर्स वैरायटी के फ्लावर वाले प्लांट मिल जाएंगे जो इससे बड़े होते हैं। फ्लावर्स सिंगल कलर में आते हैं और इससे जो, इससे थोड़े बड़े होते हैं जो नॉर्मल हॉलीहॉक होता है वो, और Zebrina Hollyhock का यही कलर होता है फ्रेंड्स। इसी कलर के फ्लावर आते हैं Zebrina Hollyhock में। प्रोपोगेशन की बात करते हैं तो सीड से बहुत इजीली ग्रो होता है। लास्ट ईयर के सीड मैंने कलेक्ट किए थे, उसी सीड से मैंने ये सारे प्लांट तैयार किए हैं। बात करी जाए इसके सीड लगाने के मंथ की, तो मैंने इसकी सीडलिंग करी थी नवंबर के महीने में इसका वीडियो है मेरे चैनल पर, मैं आई बटन पर लिंक डाल दूँगी, आप देखिएगा किस तरह से मैंने सीडलिंग की और किस तरह से मैंने बेबी प्लांट की रिपोर्टिंग की, वो सारी चीज़ें हैं वीडियो में, आप ज़रूर देखिएगा। तो नवंबर के महीने में इसकी सीडलिंग की जाती है और इसमें फ्लावरिंग होती है लास्ट जनवरी से। लास्ट जनवरी से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है, जो चलती है अप्रैल के महीने तक, कभी-कभी मई तक भी इसमें फ्लावरिंग होती है। और बहुत ज़्यादा जब गर्मी पड़ती है तब इसका जो प्लांट है वो ख़राब होना शुरू हो जाता है। सीजनल प्लांट है ये, स्प्रिंग सीजन में इसमें ज़बरदस्त ब्लूमिंग, ब्लूमिंग होती है। तो इस प्लांट को आप ज़रूर लगाएं। Easy to grow, easy to care plant है। कटिंग मैंने अभी ट्राई नहीं किया है इसका, इसलिए ये प्लांट कटिंग से लगता है कि नहीं लगता इसके बारे में मैं आपको नहीं बता पाऊँगी, लेकिन सीड से ये बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। और ये देखिए मैंने पिंचिंग की है, लंबा सा ब्रांच इसका जा रहा था ऊपर की ओर, तो मैंने यहाँ से पिंच कर दिया था। पौधा घना होता है कि नहीं होता है, साइड ब्रांच से, साइड से इनमें ब्रांचेस और निकलती हैं कि नहीं निकलती हैं, मैं आप लोग के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। काफ़ी लंबा सा ब्रांच चल रहा था, इसलिए मैंने पिंच कर किया है ताकि पौधा घना हो। और इसके पॉट सिलेक्शन की बात करें तो ये छोटे से छोटे पॉट में भी चल जाता है। देखिए ये सात इंच का पॉट है, देख रहे हैं, जो सीजनल प्लांट के लिए मैंने पॉट ख़रीदा था सात इंच वाला, वही पॉट है ये। और दस इंच के पॉट में भी मैंने लगा रखा है, मिट्टी के पॉट में लगा रखा है, सीमेंट के पॉट में लगा रखा है, प्लास्टिक के पॉट में, यहाँ तक कि मैंने पॉली बैग जो आता है, ग्रो बैग, उसमें भी लगा रखा है, उसको भी मैं शेयर करूँगी। और जो मेरा कंपोस्ट तैयार हो रहा है उसमें भी, उस बोरी में भी मैंने इस प्लांट को लगा रखा है, मैं वीडियो के एंड में आपसे शेयर करूँगी। और बहुत अच्छे से चल रहे हैं सारे प्लांट, देख रहे हैं। पॉटिंग सॉइल की बात करें तो वेल ड्रेन होनी चाहिए, ज़्यादा फर्टिलाइज़र की इसको ज़रूरत नहीं होती, तो फर्टिलाइज़र की मात्रा को आप कम कर सकते हैं, बस मिट्टी हमारी भुरभुरी होनी चाहिए फ्रेंड्स। समय समय पर फर्टिलाइज़र आप देते रहिए, जैसे सीजनल प्लांट है तो महीने में एक बार कम से कम इनको फर्टिलाइज़र, जैसे अन्य प्लांट को हम देते हैं सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र, तो इनमें भी आप डाल दें तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा और बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी करेगा लंबे समय तक। इंसेक्ट का भी अटैक होता है, जो एफिड होते हैं वो लग जाते हैं इनमें, तो नीम ऑयल का स्प्रे भी ज़रूरी है फ्रेंड्स, या फिर कोई भी पेस्टिसाइड का अप्लाई कर सकते हैं। अभी तक तो मेरे प्लांट में इस तरह से कोई दिक्कत नहीं आई है और बहुत हेल्दी ग्रो हो रहे हैं अभी।
सनलाइट की बात करें तो सनलाइट वाला प्लांट है, कम से कम पाँच छः घंटे की सनलाइट इनको मिलनी चाहिए। जब मार्च अप्रैल का महीना आता है, जब इसमें जब गर्मी शुरू हो जाती है, उस समय आप इनको एक दो घंटे की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर रखें। वैसे तो ये लेट विंटर और स्प्रिंग सीज़न में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। शुरुआती गर्मियों में भी ये अच्छे से फ्लावरिंग करता है ये प्लांट। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये ग्रो बैग में मैंने लगा रखे हैं, बहुत सारे प्लांट उगाए थे सीड से, मैंने सीड सीडलिंग करी थी तो बहुत सारा प्लांट उगा था। तो कहाँ कहाँ लगाऊँ ऐसा हो गया था। कुछ प्लांट्स मैंने अपनी फ्रेंड को भी दे दिया था। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, एक गुड़हल भी खिला हुआ है, इंसेक्ट का अटैक हो गया है गुड़हल के प्लांट में। और ये देखिए यहाँ बोरी में भी मैंने लगा रखा है हॉली हॉक, ये देखिए यहाँ पर ये भी अच्छे से चल रहा है। और ये देखिए ये ग्रो बैग है जो आटे की थैली आती है उसमें मैंने लगा रखा है पाँच किलो वाला। और इस तरफ देखिए जो कंपोस्ट तैयार हो रहा है मेरा, ये देखिए मेरे एक व्यूवर्स हैं, उन्होंने पूछा था मुझसे कि कंपोस्ट तैयार हो रहा है उस बोरी में आप कौन सा प्लांट लगाए हैं। तो देखिए ये सीजनल ही प्लांट लगाती हूँ मैं, ये हॉली हॉक का ही प्लांट है, इसमें चार पांच प्लांट लगे हुए हैं। और इस तरह से देखिए वेस्ट जो चीज़ें होती हैं हमारा किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट, उसको मैं एक बोरी में भरती हूँ और ऊपर में मिट्टी डालकर कोई भी सीजनल प्लांट को ग्रो कर देती हूँ। जैसे ये बालसम लगा हुआ है यहाँ पर, जीनिया और बालसम के प्लांट मैंने लगा रखे हैं ये बोरी में। तो ऐसे ही कंपोस्ट तैयार होता है। तो इस प्लांट को भी आप इस तरह से ग्रो बैग में लगा सकते हैं। सीजनल प्लांट है ये, चार महीने तक ये रहेगा, उसके बाद नीचे से हमारा कंपोस्ट भी रेडी हो जाएगा और हमारा प्लांट भी फ्लावरिंग कर चुका होगा। तो ऐसे ही मैं करती हूँ। और इस प्लांट को आप ज़रूर लगाएं, Zebrina Hollyhock को। और ये देखिए एनुअल क्रिसेंथेमम है, इसके भी अब फ्लावरिंग शुरू हो रहे हैं। देखिए बर्ड्स कितने सारे बन चुके हैं। और इस तरफ का एरिया देखिए फ्रेंड, डहेलिया कितना बड़ा साइज का फ्लावर खिला हुआ है उसमें। तो आज की वीडियो में मैं यही आपसे शेयर करने वाली थी। वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कोई भी इंक्वायरी होगी तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर करूँगी। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर, हैप्पी गार्डनिंग।